Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो, जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है you are the best wife और जो कि लिखी है Ajay K Pandey ने। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके prologue की। अब prologue की जो शुरुआत होती है ना, उसमें बताते हैं कि भाई आज दिन है 28 नवंबर 2012 और जगह है फोर्टिस hospital नोएडा। अब जो मेमोरीज़ होती है ना, वो उसके दिमाग में बिल्कुल पिन पॉइंट कर रही होती है और सब कुछ उसके दिमाग में क्रिस्टल क्लियर होता है। और जैसे जैसे वो अस्पताल में चल रहा होता है ना, forty Fortis internal medical ICU की तरफ वो जा रहा होता है, उसका जो दिल होता है ना बहुत तेज़ी से धड़क रहा होता है। जो उसके इमोशंस होते हैं ना वो बिल्कुल फ्लड कर रहे होते हैं, ठीक है। और हर एक मिनट के साथ साथ जब वो आईसीयू के बाहर खड़ा होता है ना, उसके दिमाग में वही सब ख्याल आ रहे होते हैं। जो bhavna होती है ना वो ग्रीन कर्टन्स के पीछे होती है। अब जो डॉक्टर्स होता है ना, डॉक्टर कहता है कि लिसन, ठीक है, तुम काम रहो और तो अपने आप को थोड़ा हिम्मत दिखाओ। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि जो bhavna की कंडीशन है ना वो ख़राब हो रही है और हम उसको प्लान कर रहे हैं कि हम उसको वेंटिलेटर पे डालें और उसको ना डॉक्यूमेंट दे देते हैं कि वो साइन करे। अब ये सुन के तो ना बिल्कुल सुन्न हो जाता है वो, उसको समझ नहीं आता जो उसका खून है वो बिल्कुल फ्रीज हो चुका है। अब वो कहता है ना कि कोई चांसेस हैं रिकवरी के, तो डॉक्टर कहता है ना चांसेस बहुत रेयर हैं, ठीक है, हम उसको तभी निकाल सकते हैं जब उसकी कंडीशन थोड़ी सही होगी, लेकिन अभी कंडीशन ख़राब हो रही है। प्रॉब्लम वेंटिलेटर नहीं है, प्रॉब्लम है इन्फेक्शन। अब वो होता है ना, वो कहता है कि भाई तो अभी उसको वेंटिलेटर पे रखा नहीं गया, क्या मैं उसे देख सकता हूँ? तो डॉक्टर कहता है तभी हमने तुम्हें यहाँ बुलाया है, ठीक है, हम उसको वेंटिलेटर तभी निकालेंगे जब थोड़ा इंप्रूवमेंट का साइन होगा, तब तक वो वेंटिलेटर पे ही रहेगी। हमने उसको एनेस्थीसिया दे दिया है ताकि जो उसकी कंडीशन है ना वो थोड़ी अनकॉन्शियस सी रहे, ताकि उसको वेंटिलेटर पे ना कोई दिक्कत ना हो, ना ही कोई डैमेज हो। अब जो वो होता है ना, वो कहता है कि आ, कोई इम्प्रूवमेंट का साइन है, तो डॉक्टर कहता है ना कि भाई सॉरी, ठीक है, और शायद हो सकता है ये तुम मुझसे आखिरी बार बात करोगे। अब वो क्या करता है ना, ग्रीन कर्टन्स के पीछे जाता है और वो उसको देखता है ना, वो चाहता है उसको हक करे, ठीक है, लेकिन अगर उसको जाके बताएगा तो वो और नर्वस हो जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से वो ब्रेकडाउन भी हो सकती है। अब ना उसका दिल बड़ा तेज़ी से धड़क रहा होता है, वो उसके पास जाता है, वो देखता है ना उसके होंठों पे खून लगा होता है, उसकी आंखें बंद होती हैं, उसका मुंह खुला होता है। और ये पहली बार ज़िंदगी में ऐसा होता है ना जितना वो डर चुका होता है अपनी लाइफ से। और वो देखता है ना कि वो कैसे हैवीली ब्रीथ कर रही है। वो सोचता है ना कि मैं अपनी कुछ सांसें ऐसे दे दूँ, लेकिन उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और वो ना बड़ा डिफ़िकल्टी से बोलता है, कहता है I love you bhavna, तुम दुनिया की सबसे अच्छी वाइफ हो। अब वो ना अपनी सारी स्ट्रेंथ कलेक्ट करती है और कुछ ना बोलना चाहती है, लेकिन उसकी सांस उसको ना मतलब बोलने नहीं दे पाती, बोलती है हल्के हल्के बोलती है। और उस टाइम से ना उसकी लाइफ बिल्कुल ही चेंज हो जाती है। और वो चाहता है ना, ठीक है, वो ये अब बुक लिखना शुरू करता है और वो कहता है कि भाई जो भी उसके दिमाग में मेमोरीज थी ना, जो उन्होंने वक्त साथ में बिताया था, जो ब्यूटीफुल मेमोरीज थी, जो उसको वो चेरिश करता है, वो सब कुछ इस बुक में लिखता है। तो ये था prologue and I hope so आपको अच्छा लगा हो। So thank you and stay connected.